Hey everyone, welcome back to another video of life science zoology. Kidney का स्ट्रक्चर हम डिस्कस कर रहे थे, ये है structure of kidney part two, जिसमें हम स्ट्रक्चर को ही जो है कंटिन्यू रख रहे हैं। तो आज हम पढ़ने वाले हैं जो kidney जो है उसमें कौन-कौन से लेयर प्रेजेंट होती है और किस तरह के जोन उसमें पाए जाते हैं। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे लेयर से। Kidney is surrounded by three layers. तीन लेयर इसमें प्रेजेंट होती है। कौन-कौन सी? पहली होती है रेनल कैप्सूल, दूसरी है एडिपोज कैप्सूल, तीसरी आती है रेनल फेसिया। ठीक है, तो सबसे इनर मोस्ट जो होती है वो कौन सी होती है? रेनल कैप्सूल। ये जो लेयर आपको दिखाई दे रही है ये कौन सी लेयर है? रेनल कैप्सूल। ठीक है, ज़्यादातर बुक्स में आपको रेनल कैप्सूल ही दिखाया जाता है। ये जो एडिपो-, एडिपोज, अ, कैप्सूल जो है और ये रेनल फेसिया है, ये ज़्यादातर बुक्स में नहीं दिया रहता। ठीक है, केवल रेनल कैप्सूल ही आपको दिखाया जाता है। तो बेसिकली जो, अ, kidney होती है तीन लेयर उसमें प्रेजेंट होती है। कौन कौन सी? Renal capsule, adipose capsule and renal fascia. तो यहाँ पे ये जो इनर मोस्ट लेयर है, अगर आप kidney को अंदर की तरफ से देखो तो सबसे पहले जो लेयर आपको दिखाई देगी वो कौन सी हो गई? रेनल कैप्सूल। ठीक है, तो इस तरीके से ये लेयर प्रेजेंट होती है। किससे बनती है? Made of fibrous connective tissue, connective tissue से बनती है विद फ्यू इलास्टिक फाइबर। कुछ इलास्टिक फाइबर भी इसमें प्रेजेंट रहेंगे। ठीक है, इनर मोस्ट लेयर होती है रेनल कैप्सूल। अब आते हैं second one, adipose capsule. Adipose capsule कहाँ प्रेजेंट होगा? ये जो आपको रेड कलर में जो रिप्रेजेंट हुआ है ये क्या है? एडिपोज कैप्सूल। ये बीच में प्रेजेंट रहेगा, रेनल कैप्सूल और रेनल फेसिया के बीच में प्रेजेंट रहेगा एडिपोज कैप्सूल। ठीक है, फंक्शन क्या होता है? This layer work as shock absorber. ठीक है, एडिपोज नाम से ही आपको पता चल रहा होगा ये फैट टिश्यू से बना हुआ होता है। फंक्शन क्या होता है? किसी भी तरीके का मैकेनिकल, अ, शॉक ना हो kidney को, उससे ये प्रिवेंट करता है। प्रिवेंशन का काम होता है बेसिकली इसका कि kidney को किसी भी तरीके का कोई मैकेनिकल शॉक ना हो, उससे जो है एडिपोज कैप्सूल kidney को प्रोटेक्ट करेगा। This layer work as shock absorber की तरह काम करता है। ठीक है, प्रोटेक्शन का बेसिकली काम करेगा एडिपोज कैप्सूल। थर्ड आता है renal fascia, outer most layer होती है। ठीक है, इस तरह ये जो बाहर की तरफ दिखाई दे रही है ये क्या है? रेनल फेसिया, इसको हम बोलते हैं रेनल फेसिया। फाइब्रस कवर, ठीक है, फाइब्रस कवर होता है, तंतु में कवर होता है। Link kidney with abdominal wall, इसका फंक्शन क्या होता है? ये kidney को लिंक करता है एब्डोमिनल वॉल से। ठीक है, एब्डोमिनल वॉल से kidney को ये लिंक करने का काम करता है रेनल फेसिया, क्योंकि हमें पता है kidney कहाँ प्रेजेंट है, एब्डोमिनल रीजन में प्रेजेंट होती है। तो फंक्शन क्या है रेनल फेसिया का? ये kidney को एब्डोमिनल वॉल से क्या करता है? लिंक करता है। ठीक है, उधर ये गुहा की भित्ति से इसको लिंक करता है, जोड़ने का काम करता है। अब आते हैं जोन। जो kidney होती है उसमें दो जोन प्रेजेंट रहेंगे। ठीक है, kidney हैज़ टू जोन्स। कौन कौन से हैं वो जोन?
हमने cortex और medulla के बारे में लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था। तो जो kidney है बेसिकली उसमें टू जोन प्रेजेंट होते हैं। आउटर जो होता है वो cortex होता है और जो इनर होता है वो medulla रीजन कहलाता है, ठीक है। तो ये जो रेड कलर में आपको रिप्रेजेंट हुआ है, जो कि डार्क कलर थोड़ा है, यानी कि डार्क रीजन जो है उसको हम cortex रीजन या cortex जोन बोलेंगे, ठीक है। और ये जो कॉनिकल स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रहे हैं, पिरामिड जैसा आपको दिखाई दे रहा है, ये क्या है? ये medulla रीजन है या medulla जोन है, ठीक है। कहीं कहीं बुक्स में आपको तीन जोन भी प्रेजेंट रहेंगे, medulla, cortex, medulla, और ये जो renal pelvis है इसको भी एज अ जोन ही कंसिडर किया है, ठीक है। इसको हमने अलग पढ़ा है। बेसिकली kidney के दो जोन है, cortex और medulla. Cortex ये जो डॉटेड आपको दिखाई दे रहा है और जो medulla कौन सा है, ये जो कॉनिकल स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रहा है, ये जो पिरामिड बने हुए हैं, इस रीजन को, इस जोन को हम बोलेंगे medulla जोन, ठीक है। Medulla is divided into conical masses, ठीक है। ये कॉनिकल मासेस जो आपको दिखाई दे रहे हैं कॉल्ड मेडुलरी पिरामिड, इनको क्या कहते हैं? मेडुलरी पिरामिड। कहीं कहीं इसको रेनल पिरामिड भी बोला जाता है। तो इनको मेडुलर, मेडुलरी पिरामिड या फिर रेनल पिरामिड आप बोल सकते हो। नंबर कितना होता है इनका? नंबर ज़्यादातर कितना होता है? एट टू ट्वेल्व इनका नंबर हो सकता है, ठीक है। ये जो कोन आपको दिखाई दे रहे हैं, कॉनिकल मासेस जो दिखाई दे रहे हैं, ये कितने होते हैं? एट टू ट्वेल्व होते हैं। प्रोजेक्टिंग इन कैल्सिस, ठीक है, कैल्सिस में ये प्रोजेक्ट कर, करेंगे, जैसे कि हमने मेजर कैल्सिस और माइनर कैल्सिस के बारे में पढ़ा था, तो ये जो है प्रोजेक्ट कर रहे हैं टुवर्ड्स माइनर कैल्सिस, ठीक है। नेक्स्ट आता है cortex enter into medullary pyramid and formed renal column of Bertini. अब जो ये cortex आपको दिखाई दे रहा है, ये जो डॉटेड स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रहा है, ये क्या करता है? ये प्रवेश कर जाता है किसके अंदर? ये जो रीजन प्रेजेंट होता है, यानी कि इस तरीके से ये बीच में एंटर कर जाता है, ठीक है। इस तरीके से बीच बीच में एंटर कर गया है cortex, जिसको हम बोलते हैं रेनल कॉलम ऑफ बर्टिनी। इसको हम क्या बोलेंगे? रेनल कॉलम ऑफ बर्टिनी इसको बोला जाता है, ठीक है। जब cortex जो है वो एंटर कर जाता है मेडुलरी रीजन के अंदर, ठीक है, इन बिटवीन मेडुलरी पिरामिड जब ये एंटर कर जाता है तो हम इसको रेनल कॉलम ऑफ बर्टिनी बोलेंगे, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है narrow region of medullary pyramid and renal pyramid is called renal papilla. अब आप देखिए ये जो पिरामिड आपको दिखाई दे रहा है, ये जो कॉनिकल स्ट्रक्चर है, इसमें जो cortex जो रीजन है उसकी तरफ ये चौड़ा वाला भाग होगा, ठीक है, जो वाइडर पार्ट है, और नैरो रीजन जो है वो टुवर्ड्स कहाँ होगा? माइनर कैल्सिस, ठीक है। renal pelvis हमने पढ़ा था, ये जो रीजन होता है इसको रेनल, renal pelvis बोलते हैं। अब जो ये renal pelvis है, फर्दर इस, इसमें दो तरीके के प्रोजेक्शन हमने पढ़े थे, कौन कौन से पढ़े थे? मेजर कैल्सिस और माइनर कैल्सिस, ठीक है। ये जो चौड़ा वाला भाग होगा ये होगा मेजर कैल्सिस, और मेजर कैल्सिस जो होगा बाद में जो ये छोटा छोटा आपको दिखाई दे रहा है, ये जो नैरो है, इसको हम माइनर कैल्सिस बोलते हैं। अब ये जो पिरामिड हमने पढ़ा है, ये जो कॉनिकल मास है, इसमें क्या होगा, ये जो चौड़ा वाला भाग है ये तो cortex की तरफ है, लेकिन जो संकरा भाग है, ये जो नैरो पार्ट है, ये कहाँ जाके ओपन हो रहा है, ये ओपन होगा माइनर कैल्सिस के अंदर, ठीक है। Narrow region of medullary pyramid या फिर renal pyramid is called renal papilla. इसको क्या बोलेंगे, ये जो रीजन है, ये जो नैरो पार्ट है, इसको हम बोलेंगे रेनल पेपिला। ये जो संकरा भाग है, ये जो नैरो पार्ट है पिरामिड का, इसको हम बोलते हैं रेनल पेपिला, ठीक है। रेनल पेपिला इसको बोला जाता है। Which open in minor calyces, कहाँ ओपन होगा, माइनर कैल्सिस में ओपन होगा। Which join to form major calyces, ठीक है। ये ओपन कहाँ हो रहा है, माइनर कैल्सिस के अंदर, ठीक है। माइनर कैल्सिस के अंदर ये ओपन होगा। ये जो आपको दिखाई दे रहा है, ये जो संकरा सा पार्ट, ये होता है माइनर कैल्सिस। अब जो माइनर कैल्सिस है ये ज्वाइन कर करके क्या बनाएंगे, मेजर कैल्सिस बनाएंगे, और मेजर कैल्सिस फर्दर क्या बनाएगा, रेनल पेल्विस बनाएगा, ठीक है। अब अब kidney की अगर हम बात करें तो इसमें लगभग जो है 10 लाख के करीब नेफ्रॉन प्रेजेंट होंगे kidney के अंदर, ठीक है। और नेफ्रॉन आपको पता है क्या होता है, nephron is the structural and functional unit in kidney, जिसको हम नेक्स्ट वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे, ठीक है। नंबर ऑफ नेफ्रॉन कितना होता है kidney में, 10 लाख के लगभग, 1 मिलियन लगभग इसका जो है नंबर होता है। और जो नेफ्रॉन होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट ही, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। Nephron is the structural and functional unit in kidney, जिसको हम नेक्स्ट वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो बेसिकली अभी तक हमने स्ट्रक्चर पढ़ा है kidney का कि जो kidney है उसमें कौन कौन सी लेयर प्रेजेंट होती है, ठीक है, कौन कौन से जोन प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, ये सब हमने डिस्कस किया है। थोड़ा एक बार रिवाइज कर लेते हैं इसको, ठीक है। तो सबसे पहले हमने जोन के बारे में हम पढ़ते हैं। इसमें दो तरीके के जोन प्रेजेंट होते हैं, medulla एंड cortex. ये जो रीजन है ये cortex है, और ये जो कॉनिकल स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है आपको, ये रीजन जो है ये होता है medulla रीजन या medulla जोन, ठीक है। जब कभी भी ये जो cortex रीजन है एंटर कर जाता है मेडुलरी पिरामिड के बीच में, तो हम इसको रेनल कॉलम ऑफ बर्टिनी बोल, बोलेंगे, ठीक है। इसको रेनल कॉलम ऑफ बर्टिनी बोला जाता है। ये जो नैरो रीजन होता है इन पिरामिड की अगर हम बात करें, इसको बोला जाता है रेनल पेपिला। रेनल पेपिला जो है फर्दर कहाँ पे प्रोजेक्ट करेगा, कहाँ जाके ओपन हो रहा है, माइनर कैल्सिस के अंदर, ठीक है। माइनर कैल्सिस मिलकर के बनाएंगे मेजर कैल्सिस, और आपको पता है ये दोनों ही क्या है, प्रोजेक्शन होते हैं रेनल पेल्विस के, ठीक है। ये जो रीजन हमने इसको क्या बोला था, hilum बोला था। hilum क्या होता है, hilum में जो है ये रेनल आर्टरी, रेनल वीन या फिर यूरेटर की हम बात करें, ये एंटर करते हैं। इस रीजन को हमने hilum बोला था। फर्दर इसमें renal pelvis वगैरह और उसके बाद में medulla रीजन जो है यहाँ पे ये कॉनिकल स्ट्रक्चर जो है कॉनिकल मासेज या फिर मेडुलर पिरामिड प्रेजेंट होते हैं, ये cortex रीजन होता है। अब आते हैं लेयर पे, कौन कितनी तरीके की लेयर प्रेजेंट होती है? तीन तरीके की इसमें लेयर प्रेजेंट होती है, रेनल कैप्सूल, एडिपोज कैप्सूल और रेनल फेसिया। रेनल कैप्सूल जो होती है वो इनर मोस्ट लेयर होती है। ये जो लेयर दिखाई दे रही है आपको, ये कौन सी लेयर है? रेनल कैप्सूल प्रेजेंट है। एडिपोज कैप्सूल ये जो थिक थोड़ी दिखाई दे रही है, जो फैट टिश्यूज बनती है, इसको हम एडिपोज कैप्सूल बोलेंगे, ठीक है। बेसिकली क्या काम करती है एडिपोज कैप्सूल? प्रोटेक्शन का काम करती है कि जो kidney है उसको किसी भी तरीके का कोई मैकेनिकल शॉक ना हो, उससे प्रोटेक्ट करने का काम करती है एडिपोज कैप्सूल। जो बाहर वाली लेयर होती है रेनल फेसिया होती है, एक्चुअली ये क्या करती है, एब्डोमिनल वॉल से इसको लिंक करके रखती है kidney को, ठीक है। Kidney कहाँ प्रेजेंट रहती है? एब्डोमिनल रीजन में प्रेजेंट रहती है। तो एक्चुअली फंक्शन क्या होता है रेनल फेसिया का, ये लिंक करती है एब्डोमिनल वॉल से kidney को, ठीक है। तो ये ओवरऑल स्ट्रक्चर हमने पढ़ा था। जो नेफ्रन होती है इसका नंबर होता है लगभग वन मिलियन के करीब, जो कि क्या है, स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट होती है kidney के अंदर, जिसको हम नेक्स्ट वीडियोस में डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो किसी भी तरीके का अगर आप मैकेनिज्म पढ़ रहे हो तो उससे पहले आपको स्ट्रक्चर जो है वो क्लियर होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, अदरवाइज़ आपको इसमें दिक्कत आ सकती है, ठीक है। तो इस वीडियो में हमारा जो स्ट्रक्चर है kidney का वो कंप्लीट हो चुका है। तो अगले वीडियो में हम नेफ्रॉन के बारे में डिस्कस करेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much for watching this video. I will see you in the next one.